हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को Raj Kitchen Corner में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आज हम लोग बहुत ही टेस्टी सा tamatar ki chutney बनाने वाले हैं, जिसमें खट्टा, मीठा, तीखा, चटपटा सभी मतलब फ्लेवर एक ही चटनी में आने वाला है। बहुत ही मतलब अमेजिंग चटनी है। चटनी का नाम सुन के अगर आप जो सोच रहे हो वैसी चटनी ये बिल्कुल भी नहीं है, ये बिल्कुल डिफरेंट चटनी है। इस चटनी को हमारे यहाँ काफ़ी टाइम से बनाया जाता है। जब हमारी मतलब दादी नानी के ज़माने से इस चटनी को बनाया जाता है, फिर मम्मी बनाने लगी तो मम्मी बनाती थी तो हम लोग इसे पूरी पराठे के साथ इंजॉय करते थे। अब तो हमारे बच्चे भी इसे बहुत ही चाव से खाते हैं, बहुत ही इंटरेस्ट से खाते हैं जब इसे पूरी पराठे के साथ उन्हें दे दिया जाए तो। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी इसे शेयर किया जाए। तो सबसे पहले टमाटर हमें चाहिए होता है। तो टमाटर इस रेसिपी के लिए बिल्कुल पका हुआ लेना है, जो बिल्कुल मतलब सॉफ्ट हो। सॉफ्ट का मतलब ये है कि अच्छे से पका होना चाहिए, तब ये चटनी और भी टेस्टी और मज़ेदार बनकर तैयार होता है। तो इसे अच्छे से दो से तीन बार साफ पानी से धो लेना है, जिससे कि इसमें जो भी डस्ट वगैरह हो ये निकल जाए। फिर इसे छोटे-छोटे पीसेस में काट करके तैयार कर लेना है। ऊपर का हार्ड पार्ट काट करके हटा देना है, क्योंकि चटनी हमें सॉफ्ट चाहिए ना। तो इस तरह से बहुत ही मतलब टेस्टी सा चटनी बनकर तैयार होता है। इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है, आप देख ही सकते हो। तो हमने टमाटर काट कर तैयार कर लिया है। इस चटनी को खास बनाता है ये फोरन। तो हम इसे सात फोरन वाली tamatar ki Mithi chutney कहते हैं। इसमें अलग-अलग मसाले को डालकर और यही मतलब मसाले फ्लेवरफुल इस चटनी को बनाता है और बहुत ही अमेजिंग टेस्ट वाला बनाकर तैयार करता है। जिसमें हमने लिया है राई, मेथी, जीरा, कलौंजी, अजवाइन, सौंफ, सूखी हुई लाल मिर्च, तेज़पत्ता और थोड़ा सा हींग लेंगे। वैसे मतलब पूरा मसाले देखा जाए तो इसमें नौ टोटल मसाले हैं। तो कौन से मसाले आपको कितना डालना है या फिर जो भी मसाले आपको पसंद नहीं है उसे आप स्किप भी कर सकते हो, अपने चॉइस से मसाले कम ज़्यादा कर सकते हो। लेकिन इन सब मसालों से इसका टेस्ट अमेजिंग आता है, बहुत ही फ्लेवरफुल चटनी बनकर तैयार होता है। तो सबसे पहले कढ़ाई गर्म हो जाए तो दो से तीन छोटी चम्मच तेल डालना है और साथ में ऐड करना है दो पिंच हींग और साथ में हाफ टी स्पून राई डालेंगे और वन फोर्थ के करीब इसमें मेथी दाना ऐड करना है और साथ में वन फोर्थ जीरा डालेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर 700 ग्राम्स के करीब टमाटर लिया है, उसी के अकॉर्डिंग मैं मसाले यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। आप कितना क्वांटिटी में टमाटर ले रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग आप मसाले ऐड कर सकते हैं। तो सौंफ थोड़ा सा ज़्यादा लेना है और बाकी मसाले थोड़ा सा कम ऐड करना है। साथ में तेज़पत्ता डाल देंगे और रेड चिली थोड़ा सा तोड़ करके ऐड कर देंगे और इन मसाले को अच्छे से मतलब हमें भून लेना है, मतलब फ्राई कर लेना है, जिससे कि इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगे। तो आप देख सकते हो हमने मसाले को अच्छे से भून लिया है, मतलब बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगा है मसालों से।
अब इसमें टमाटर ऐड कर देना है और इसे अच्छे से मिक्स करके गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है और ढककर कम से कम दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेना है, जब तक टमाटर अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाए। ढककर कुक करने से टमाटर से पानी रिलीज होगा और अपने ही पानी में टमाटर धीरे धीरे बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। दो से तीन मिनट बाद एक बार ढक्कन हटाकर आप चेक कर लें और अगर आपको लगे कि टमाटर हार्ड है तो एक से दो बार स्पेचुला की हेल्प से अच्छे से प्रेस कर दे, जिससे टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसमें स्पाइसी फ्लेवर के लिए ऐड कर देना है half teaspoon red chilli powder और दो पिंच के करीब बिल्कुल हल्दी ऐड करना है और साथ में ऐड कर देना है हाफ टी स्पून नमक और काला नमक ऐड कर देना है, क्योंकि कोई भी मीठा चीज़ में नमक ऐड करने से उसका टेस्ट और इन्हेंस होकर के आता है। और इसके बाद एक बार फिर से चटनी को ढककर बीच बीच में मिक्स करते हुए इसे तब तक पकाना है जब तक इसका पानी थोड़ा सा ड्राई नहीं हो जाए। इसके बाद स्वीटनेस के लिए हम इसमें ऐड करेंगे मिश्री। ये धागे वाला मिश्री है, कई लोग इसे शुगर कैंडी भी कहते हैं। अगर आप चाहें तो मतलब मिश्री की जगह गुड़ या फिर चीनी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मिश्री से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही फ्लेवरफुल बन कर के रेडी होता है। तो हमने यहाँ पर हंड्रेड ग्राम्स के करीब मतलब शुगर कैंडी लिया है और इसे अच्छे से तोड़ करके डालेंगे जिससे कि मेल्ट होने में आसानी हो, ईजिली मेल्ट हो जाए। चटनी में मीठा आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा रख सकते हो, जो मतलब आपको ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा क्वांटिटी बढ़ा सकते हो, अगर कम चाहिए तो आप इसका क्वांटिटी कम कर सकते हैं। चटनी को बिल्कुल रिच फ्लेवर देने के लिए या फिर ये कह लो कि शादी और पार्टी वाले टेक्सचर देने के लिए इसमें ऐड कर देना है थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। तो ये डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन हमने यहाँ पर थोड़े से मखाने, बादाम और थोड़े से किशमिश ले लिया है और इन सबको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है और तब तक पकाना है जब तक इसका पानी अच्छे से ड्राई नहीं हो जाए। जितने अच्छे से आप पानी ड्राई कर लोगे चटनी का सेल्फ लाइफ उतना ही बढ़ जाता है। और ठंडा होने के बाद किसी भी एयर टाइट कंटेनर में या फिर ग्लास के बाउल में डालकर और फ्रिज में रख सकते हो और इसे आठ से दस दिन तक खा सकते हो किसी भी पूरी पराठे के साथ। बहुत ही अमेजिंग टेस्ट वाला चटनी बनकर तैयार होता है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी वीडियो आज की पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.